असलावलेकूम नाजिम महें शब्फा सल्तान इस ओप्या कुकिंग शो उमीदा सब खेरे सांदा आई जेका रेसेपी स्थाइंदा हूँ पैसेफिक कुकिंग ओईल सगर वाइटामिन ए एंडी का बर्पू कॉलेस्टोल के कंद्वा कंट्रोल बैतें कुर्किंग ओईल पंज खर्णी में जोड़ को बिचलन जो सीजन वद्धन तका माझ यह सोजवता था सका लियू खा रखाँ अधाल आई आए और रह्ताँ आई देलि टाइना हो रहता भी तमाम एहमेद रखना हैं घर्मिन में थंग अग्रमिन में थदा खादा थदिशह आ हो तबदीश हुख कर यहां आचे शर्बत प्उयां टोधिम, रिख माने अपा करें। आई जिक कर रासपी अदेटेल ने में पॉपी थाँ जाए निद राज रोगाटा कॉर्टो नंबर भी रेए सब्सक्राइब करें तां कॉछ पूच्छी भी सगोता आई pan कोभाटा मुझे फोन तब फेस्बुकिटेए अज की जो रेसेपी बना रहे हैं पैसेफी को किटान कॉलिस्टोल को कंट्रोल करता है अपनों का प्यार पैसिफिक कॉकिंग ओयल चार किसम के रायते बनारों गर्मिया हैं गर्मियों में हम दही का इस्तमाल ज्यादा करते हैं तो वेजिटेबल का भी करते हैं तो मैंने सोच है वेजिटेबल के साथ डिफरनल फ्लेवर्स के राय किजिएगा सुबह 11 बच के 5 मिन पर रिपीट चलता है को किई विशेफस ना मेरा पेज रेसेपी अपलोड हो जाती है उसी पेज पर मुझे मैसेज़ेज भी कर सकते हैं और यूट्यूब पर अगर मेरी रेसेपी देखना चाहते हैं तो सारी प्रीविएस वीडियो आपको मि पाओ के डिफरेंट है क्योंकि मैजिमेंट में आप लोग को वह अंताजा हो जाए चार हैं दही के पाओ-पाओ के पेकेट तो इस तरह हमने क्या किया है कि लोकी को मैंने बॉइल किया वाइल किया वाइल लोकी जेका है बड़ी वट जो अद्द किलो जेतरी हिंजा पीसे स पाओ के लोग के लोग को मैंने बॉइल किया है इसका पानी अपने फेकना नहीं है एक ग्लास पानी के साथ आधा किलो लोकी के तीन से चार पीस करें जाएगी तो वह गल्बी जाएगी उसके पानी तेज आंच करके ड्राय कर दें इसी तरह भिंडी एक पाओ है बिंडी को लंबाई में दो पीस में काट दिया ठीका भिंडी हिक पाओ ही लंबाई में बपीस में कटें के त्रिफ राय करे कटी चलिवा है यह जो भी राय तो ठांदो खीरा ही ते तक्रिबन वड़ा बग खीरा वा या ट्रे खीरा खणी बटो लेड़ कप जेतरो खीरे जो अब मैं स्टार्ट करता हूं रायता बनाना और डेटेल में आपको बतार होता रहूंगा कौन-कौन से हम रायते पहले बना रहे हैं ठीक है इससे पहले हम बनाएंगे लोकी का रायता लोकी के रायते के लिए हमें क्या चाहिए दही एक पाउ ठीक है ये पैक्कट्स बनाके रखें दही के ताके easyly measurement की जा सके अहिंगे दुकान है दही जी मुझी ठीक है इस तरह एक पाव आपने दही ले ली इसको बीट करें ठीक है दही को अच्छी तरह इस तरह बीट करें यह हम बनाएंगी इसमें भगार भी लगेगा ठीक है ज्यादा ना अध्कप पानी लालेगा थोड़ा इसको बहुत ज्यादा गाड़ा भी नहीं हो बहुत ज्यादा पतला भी नहीं हो इस तरह आपने यह बना दिया इसमें हम डालेगे नमक लून विंदो हजबे जरूर आफ टीस्पून से कम ठीक है इनी क्वाइंटेटी में कुट्य अलगाड़ा मिर्च विंदा अध्ध चाय जो चमचो आध्ध चाय का चमच कुट्य वी लाल मिरच ठीक है और इसमें अधसा कशकरे मुवी जी चलिए ठीक है भूगल आ है अताय जे मता इनके भूने चलिए यह डाल दिया हाने में में विंदा कारा मिर्च थोड़ा सा क्वाटर टीस्पून चोथा चाय का चमच काली मिरच कुटी वी इसको मिक्स किया लहसन चॉप करके डालेंगे इसके मैं इसमें थोड़ी सी चॉप करके डाला हूँ वैसन डाल दिया अब इसको अच्छा सा मिक्स करें है ठीक है मिक्स किया अब मिक्स करने के बाद हमने क्या करना है लोकी इसके अंदर डाल देनी है लोकी में पानी नाओ इसका ख्याल रखीगा ठीक है लोकी के दो दो पीस कर जाएगी हलवे की तरह हो जाएगी ज्यादा इसको आप मिक्स करेंगे तो बिल्कुल यह गली वी है वाइल लोकी ठीक है लोकी या गोल वारी जिकात हांके सुठी लगे जी सगोता है इस तरह आपने लोकी डाल दी और इसको अब हमने क्या करना है इसके उपर बनेगा भगा अब हो गया लोकी का रायता त्यार ठीक हरी प्यास थोड़ी से कंदो में डालूँगा अगर साधी प्यास डालना चाहते तो आप वो भी डाल सकते हैं अच्छा इन जो दाग ठंदो दाग में संचावी जंदासी में पैसिफिक कुकिंग ओल ठीक हरी प्यास का वाइट पार कि अज्रय के कैसा में रायता है तरह हल्का सा मेक्स करदे ठीक हरने के बाद वो अगर तहां के पसंद ना है तब वो तहां ना वेजिजो हाफ बसर हाफ स्लाइस कटिंग करें ठीक है हाफ स्लाइस कटिंग करके अपने प्यास इसके अंदर डाल देना प्यास चला गया और हरी मिरच इसमें जाएगी एक अदर साव मिरच चौप करें विजानासी ठीक है बिल्कुल असान आए राय तो आई हाने में चावी जन्दा सी सावा धाना अब हम इसमें डालेंगे हरा धनिया थोड़ा साव कॉल भी अटूदा असलाम लेकुम आवाले कुम असलाम अदा मैं से दुलफकार पभिए लए कराची गों चाहाल है इन ताँ जाए ताँ ज्रेख क्याए था हरा गर्माइब था इसक्रीम उगे रहें हाय रहे हिए ताँ यहए था इंशाला है ऐगे हफते का इंशलला आईसक्रीम वालूदा अच्छा था परण प्राइब कर्कांट था कि रुट्था था थों मेहर बांटि वाय गवड़ी का्ट थीक, कार्स अहा क्या वह बाता था क्या ओश्टा काफी यह भगार हम बनाएंगे इसके उपर भगार में क्या जाएगा थाबित लाल मिरज लॉंगी मिर्च चार पंज बस ठीक है थोड़ा जण दा तेज भाएने थे साबित लाल मिरच डालेंगे और हम एक बाल ले लेँए जिसें लोकी का राइता हमने डालना है भगार उपर से डालेगा ठीक है यह फूश्वान eyelids लोकी है तो कि यह लोकी का रायता हो गया इसके पर हम भगार डालेंगे कॉल बाठूदा असलाम लेकूं अवालेकुम आपकी लाइन डॉप जाए तीवी जो वालियूम बन कर दें वनना आपकी लाइन ड्रॉप हो जाई लाइन ड्रॉप हो जाना झरो प आपकी लाइन ड्रॉप हो जाए लाईन ड्रॉप INमें विल्गों बन के बात waat करें या दूसरे अग्वे में जा के बात क्या क्या करें व्हां इश्वेवीशायाई फ्रॉप मैं बन करके बात किया करें तोड़ा आएल मुझे ज्यादा हाणे लोंगी मेर्ट सडी वया आणे शाकन्दास उनमें विजनास लृषी पत्तों अब हम इसमें डालेंगे घ्री पत्ता 6-8 ठीक है में लोगी सब्सक्राइब कर्षा ना ना राइ शॉट ब्रेक रेको घृ कॉटा राइता है कन्टीनुल दाज से वेलकम बेक नाजीम ब्रेकते वनेका पहरी थाहर सामुजे को हिक राइतों मुठायो तमाम जबर्वस थाही विए उन्जी बंगा ताग जेनो हाने असा थाहिंगा सी चिकन वेजेटेबल राइतों यह राइतों इड़ो जबर्वस थाहिं कि ताहिं में को दावात आए तो उन्जी साइड डिश में भी तना रखी सगोता सेलेट वंगर इनके सर्फ करे सगोता है नला सांखे चिकन कपे बॉयल हिक का डेट कप अध़ पाजेतरी ठीका रेशो ठाईच है जो हिने तरे वदिक अधर बीन आवजें पीसेस में उन्हें से अगड़ पाटाटो एक अधर बॉयल क्यूज में आलू एक अधर बॉयल क्यूज कर दें सॉरी रेशा बना लेए चिकन का एक कप जितना डेल कप जितना आधा पाओ होगी ठीक है एक अधर चोटी गाजर का हाफ गाजर लेलें हा तरह स्माल क्यूबस बना लेंगे पेको चॉपिंग करके हाफ कप जितना हरा प्यास साही बसर अधर कप जेतरी यह उनका थोड़ी बदी भी खणी सागो था इनका फ्लेवर तमाम सुट्टों इन दौटी का यह हो गई हरी प्यास इसके अंदर जाएगी एक अधर हरी मिरच प्लीज रिपीट कराई चाजू अगें कि अम्री एक भी अचार आका आएगा ना थोड़ो टांप लगार तो रम्दान यूमीद रूरी थे और शुट्टी को अचीवन अचार वाली तो उल्वारो वारों इस तो तो ऑल्युद वारों सिर्के वारों बढारान सेका नंदम आंगें तो ऑल्यान जिएक आदम थेका हाँ रम्जान अठापे राइं थाया है अचार हाँ खटानमा रम्जान का पेरे थाइंदम चाकान तो रम्जान में मना थाइश लगन वाया बिजी उंदुआ शुटिव लसां जो डा डोटी का हाँ वो तमां की समझा दिना करें तुमाता है करें याद करें बस अंबरियो थ भी तालो ठीका नेक्स्ट वीक इन्शाला मा थास्टेज उठाया थो ठीका तिका बिर्यानी का मेरबानी अच्यों महरबानी अला प्रेस अच्छा है में चाकन्दासी तद्धी के बीट ना सी ठीके इसमें बीड़ी बीट ओगी चिकन वेजटेबल राइट बहुती डिफर जो डाइट करते हैं, डाइट कॉंशिस हैं, उनके लिए बैस्ट है, लांच टाइम पे आप ये राइटा बना के सिब खालें, आपको खाने होने की ज़ुट नहीं होगी, और फुल मील है, और डाइट के लिए बहुत ही जबरस्त है, ठीकर जहें, अदिन जो वजन वदेल आ आइट कन पयों, उनन जेला तमाम बैतरी ना चाकन दा, चिकन भी बॉइल आए, वेजिटेबल्स भी बॉइल आहीं, आहीं, साइलेड भी आहीं में, तहीं जबरस्त आजेला राइत उठांदो, ठीकर हमें भी थोड़ो सा पानी विजन दा आसी, अई दही जी कॉंटिटी म काली मिरच, इसमें जाएगी, कुट्डी भी फ्रेश, चौपतियल फ्रेश है अच्छा या थोड़ इसी क्वाटर टीस्पून, अच्छो जीरो भुनियल कुटियल, सफेज जीरा, भुना कुटावा, एक चाय का चमच हाथ में, मसल ने, ये साबत है भुनावा तो मैं मसल आप ऐसे डाल दीजिएगा, ठीक है, लेसन के जवे, दो से तीन अदद, ये भी ऑप्शनल हैं, जरूरी नहीं है, ठीक है, ठूम जी गणियों, ऑप्शनल हैं, जरूरी नहीं पसंद ना विजो, लेकिन खशा है, फ्लेवर सुठो हीं दुआ है, ठीक है, बेकुल, फाइन अब हम इसमें डालेंगे हरा धनिया, ठोड़ा सा, एक अदद हरी मिर्च, और हरी प्यास हाफ कब जितनी चॉप करके, ठीक है, साई बसर, अध्द कब जेतरी, छॉप थे अलुई, ठोड़ा सावा धना, कटिंग थे अलवा, बारी, हेक अदद साव मिर्च, अगर बारन के अगर चाहिए तो वाइल के ज़र था ठीक है, गाजर कच्ची है, आप वाइल करके डालना चाहते है तो डाल दें, इवेने कच्ची डाली फ्रेश, कीरा, इस सेम कॉंटिटी हाफ हाफ कब जितना है, ठीक है, एक अदर टमाटर, चिकन, रेशा किया है, ठीक है, इसको मिक्स अचिसे मैंने पहले भी काल की थी, जी, जी, कुछ कहना चाहेंगी, कोई फर्माईशी अपकी, चिकन हंडी, चिकन हंडी, अच्छा, ठीक है, मैं नोट कर लेता हूँ, अगर आप वीडियो देख सथी, योट्यूब भी उस करते है, तो वहाँ पे आपको मिल जाएगी, अगर बढाना चाहें, अगर बढा सकते हैं, अगर बढाना चाहें, एक पाऊ है, आप देड़ पाऊ तक ले जा सकते हैं, ठीक है, यह हो गई हमारा second रायता त्यार, इसको थोड़ा सा करते हैं, गार्मिश, ताकि इसका लुक अच्छा है, थोड़ा colorful आए, इसके बाद हम खीरे का राएता है, आए, ठाहिंता हम खीरे जो राएता है, ठीक है, थोड़ी से गार्मिशन करते हैं, ताकि जो लुक थोड़ा ठो़़ा जा, इसको तेर रायता थिकर, हाने अचो थोड़ राहता है, थिकर, थोड़ केरे हम बढाυार ब्रिंदी जो राहता हु, इसको ब विग में भीन्दी रायतें में क्याटेक्ति पर और बंग राउंटत्त छूट करें हम एक पाउ दाही कंड़ी, एक पाउ दभी पशुार olharना ना हो जो इल्चो हमाते बंग忙 हो बाउंग मेंữa सबर्स थिया और इसमें भगार भी बनेगा ठीक है एक पाउ दही आज मैंने दुकान लगाई भी तही की इस तरह आप लोग दही के पैकेट्स यह अलग इसलिए की विए पाउ के पैकेट्स हैं ताके बैलेंस में दही निकल जाए ठीक है एक पाउ दही ही दाहे बिंदी जो रहा है तो है के भी बीट कंदा से इसको बीट कर लें अच्छी तरह यह हो गया इसमें भी जाएगी लैसन लैसन इसलिए डालना हो लैसन का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है ठीक है तीन जावे लैसन के चॉप करके अगर नहीं पसंद तो ना डाले ठीक है अगर पसंद ना है तना वी जो लेगे इनका जबरदस फ्लेवर अच्छे तो अच्छा कर देए असम मानी जगत खाई दाई हूं आई ही तमाम सुठो लगंदू है तो कॉल वैड़ हुता असलाम लेकूम हलो असलाम लेकूल एक उस्टलाम है जिर स्कान जाती बोल रही हूं आप कैसे हैं बिल्कूल ठीक थाग आप बतायें क्या हैं ये अल्हम्दिलिल्ल्छ आ ये चौ आप बना रहे हैं ये बहुत अखे रायते बन रहे हैं जै और इसमें प बाइक्टी जसमें तंशों? बंदीश तोम के थ symbiary धुम पुटे विजी में अधिश्चाइच में टुम्वड़ ही . अगर बच्चों को दे रहें तो हरी मिरच नहीं डालिएगा वो अलग से उनके लिए निकालने एक अदद हरी मिरच, कुटी लाल मिरच आदा चाहे का चमच, नमग हाफ टी स्पून से कम हजबे जरूर चला गया और इसमें हरा धनिया जाएगा थोड़ा सा फोर फ्लेवर, थोड़ा सावा धाना बिल्कुल घट, ठीका हजबे जवक इवी जी चलिया आई हाण हींजे मतना दाख ठांदो, इसके ओपर भगार बनेगा, फॉर टेबल स्पून साइए क्योंकि हमने भिंडी भी फ्राइ की वी उसमें भी ओईल है, फॉर टेबल स्पून पैसिफिक कुकिंग ओईल थीका, फॉर टेबल स्पून फॉर चार खाइंजा चंच, पैस दाना, साबित लाल मेरेश 5-6 दाने, अब इसको भी मिक्स करते हैं, स्पून से, और इसको भी हम एक बॉल में निकालेंगे, इसमें निकाल लेते हैं, ठीक है, भेंडियां इसके अंदर चलीगे, फ्राइ, इसको मिक्स करें, प्यास डालने के वैसे जबरत नहीं चाहें, त इसके अंदर इक्तियास डाल सकते हैं, मैं नहीं डाल रहा हूँ, ठीक है, भेंडियां डाल दी जब तक भगार भी बन रहा है, पूरी दही राकाल लेते हैं, तो कि इसको हमने इस तरह भाई में डालते हैं, तो इसको पर भगार आ जाएगा, यह बहुत ही मजेगा बनेगा आप इसको जरूर ट्राइ किजिए कर रोटी के साथ बहुत ही सब्रवड़ा है, पिंडियों इसाब फ्राय कंदाई हूँ, तो हैंने करें ताहां के डिफरेंट के समझे, राइता भी ताहां इंज्वाय के और डिफरेंट के समझा, ठीक है, काशे समझे नतीर चे कॉल करें पुछी भी सब्गोता, यह थी वहिन का पुठाइंदा सी खीरे जो रहे तो सिंपल विल्कुल असान, पिते जो दाग ठाई बने, मिर्चन भी हमेशा साड़ भूआ है, ठीक है, मिर्चों को हमेशा जलाया जाता है, पैसिफिक कुकिंग ओईल के साथ यी बना रहे हैं, पैठी वियो, त्यार, इस तरह आपने भगार देना है, इसको किलियर करें, ठीक है, वरी बुदाईते चनल, चार का पंज, टेबल स्पॉन, पैसिफिक कोकिंग ओईल, लॉंगी मिर्च, पंजी का छ, अचो जीरो, हिक चाय जो चम्चों, पुकड़ी पता, चादध या थादध वी चाजो, अई मैथी दानों जरूवी जन्दा को, इनका फ्लेवर सुथो अचे तो भगार में, ठीक है, मैथी दाना में डालता हो, तो से क्या होता है, फ्लेवर बहुत जबर्दास आता है बगार का, कॉल भी अटूदा, असलाम ल मैरबानी निर को पारो आटा ना हो। सत्वाञ्ज में अचिंघНY अब कीज रायता है एह रायता है आपम रखेंकर थ्यानियों नहीं परनाओamine रहा भीट करें ता न विफ एक ड़ने का सब्सक्ना मेसेझे परनां जीजेचे हैं खीरे के राइते के लिए हमने क्या करना है दही को अची तरह बीट करना है इसमें हमने डाल देना नामा ख़स बेजरूरत अपने हिसाब से ठीके इसमें हम डालेंगे कुटी लाल मरच थोड़ी सी 1.4 टी स्पून चोथो चाय जो चम्चो कुटील गाडा मिरच चोथे चाय ज इस तरह डालाओं आप फूट के डाल सकते हैं एक चाय का चम्मच चला गया इसको करेंगे मिक्स इसमें जाएगी हरी प्यास हरी प्यास ठोड़ी सी हाफ कब जितनी चॉप करेंगे ठीका साइबसर बिल्कुल थोडी बिल्कुल बारी चॉप का जो अध्य कप जेतरी ठीका स नाई बसर का अंने फ्लेवर्स उठो इंदो अच्छा क्ष्पेल आ रेड़ कप एग कड़ कर दिएक अधर हारा मिरजी ब्रेक आई हुआ है, अच्छा ठीका, है कदर साउ मिर्च वियों हिनके मिक्स कना सी, सब तयार थी वियों हिंजे अंदर विजन दासी असा, कशकेल है दिसो, खी रो, ठीका, खीरा कशकी आवा डाल दिया और इसको मिक्स करते है, का दिना जो की शौट बेक बटू था, जेस मिक्स का तो ब्रेक आप उचे इंके डिश आउट कना सी, रेसेपी पो रिटी करेंगा सी, वेलकम बेक नाजी, इम ब्रेकते होने का पही ता है, सामुझे को खीरे जो राय तो ठायो, हुनके अबी डिश आउट करें चाड़िवा, इसाइड मेमा, इसाइड मेमा, इसाइड इसाइड साइड गार्निश करें घड़े, सिंपल यह गार्निशिंग कंदो, ठीक है, यह 4 रायते, सुबह 11 बचके 5 मिट पर रिपीट देख सकते हैं, कुझिग वीडियो देखना चाहती हैं, और वीडियो देखना चाहती हैं, तो यूट्यूब पे सर्च करें कुझिग व नमक नहीं डाला है क्योंकि हम रायते में नमक डाल रहे तो वह बैलन्स आउट हो जाएगा आपने साधी लोकी बॉयल करनी है ठीके और बहगार में प्यास ब्राउन करके एड़ कर सकते हैं हाँ आप करना चाहें तो प्यास ब्राउन करके एड़ कर सकती हैं अच्छा फ्लेवर आएगा अपकी जैसी मर्जी और कड़ी पत्ता अगर फ्रेश ना हो तो ड्राई डाल सकते हैं कड़ी पत्ता अगर जिन इलाके में नहीं मिलता है तो आप इसको ड्राई करें सही कहरी है आप डाल सकती है क्योंकि हमें उसको जलाना होता है फ्लेवर देना होता है चाहे वो फ्रेश हो चाहे वो ड्राई हो लेकि उसका फ्लेवर हमें उसको जलाने के बाद ही आता है आप पास लाइट नहीं है आप सुबह देख लीजेगा प्लीज हां सारा है सारा हभी प्लीज में डूनेट सारा हभी इन्शालाह मैं जरू बनाऊंगा डूनेट आपके डूनेट सोरी कॉल वर्ट हूंता असलाम लेकुम प्लीकुम वालिकुम असलाम है नदी अदर बिलकुल ठीक है अदर शिकायत कम सारी मतलब पूजिकाल अटेंदी अधिज मेंसेज मुझेटे अची हो रहा व्याव जे जालें अधाड बड़सा अधियों प्रोग्राम देश उथा न्यूंद राइट या ने तुम पहस्तरी न प्लकु कि अधिक आए थाथ खाल को न्युक्त घड़ करे देखले संद्टन आंतरा श्चाल घड़ां नचा सब्सक्राइब कुम था कोई अधिधी। अग्यन आगं के अधिक आह सब्सक्राइब से रियाद कोई भूसे कोई देखले दो तो जल्दी जल्दी में इज हम तुम नहीं जब जब जो जो थाइंदा उर्भाएं हैं अधिका तान जी फर्माइश केरे भी नबीहा, नबीहा अली हैं, अधा शोई is so nice, रबिया फ्रों कराची, थैंक्यू रबिया, मारिया मजीद, सलाम कैसे हैं भाई, थैंक्यू राइता बनाने के लिए ठीक है, आपको अच्छा लगा, समीर जमाली है, समीर जमाली है, समीर जमाली है, है फैसल, I am सिद्धी की जमा आपका शौक से देखते हैं तो आप सौदी अरब से लाइक कर रहें देख रहें आपने मैसेज किया बहुत बहुत शुक्रिया और वहां पर मेरे लिए द्वा भी कीजिएगा देख रहें प्लीज मेरा मैसेज पढ़ एंड़ें ओके आपका मैसेज पढ़ लिया है इंसालालां तिक का बिर्यानी तहां इस्लामाबाद के ज़िए हैं इसलामाबाद का मुझे जब बियानी था आएं पपी देखको आए नोकश क्रिक कर दाना बाकी बेकिंग में डून अनिए सब रेसिप अने महीनों भी खतम थीघुबस रहें में सतावी नहीं दूना रमजान के अठावी का या सतावी का पहरी रोजवचे पर इन्शाबला तो हुनने में भी मुझे जाके वीक्स में फॉर्ट प्रोग्राम्स होना हैं काउन कंधासी कहता हैं, तो हुनने का पेरी सब रेसिपीस आजी कम्प्लेट करें चलूँ ताकि रमजान रेसिपीस स्टार्ट कंधासी वीयत तरह का पोजे को मुझे वीक बेंदो, ठीक है रमजान से जो first week होगा पहला week होगा 20 या 21 जो भी मेरा week पड़ेगा तो उसमें मैं आपको रमजान की सारी तयारी करा हूँगा खासकर जो मांदा पटी इस तरह की चीज़ें पराटे फ्रोजन चीज़ें तो वो बनाना सीखाँगा और कोशिश है कि उससे पहले आप لोग की फर्माइशे आपको रमजान में सिर्फ हमारे रमजान के दस्तेखान के रेक। अftارि के खाने होते वही बनेगे वही चीज़ें आपको बनेगे रमजान में इतना टाइम नहीं होता है दौन में आदके अलाव है सेहत को उची ये परवास देता है साइका बढ़ाता है दिल को ये भाता है ये है मुहाबत का इजहार पैसिफिक अपनों का